हेलो दोस्तों सागते आप सभी का बीएस रिव्यूज में आज हम बग रिव्यू करेंगे नेट्फिक्स की मुवी कावल को तो इस वीडियो को एंट तक जरूर देखना तो चलिए शुरू करते हैं तो कावल यह मुवी कुछी दिन पहले नेट्फिक्स पर रिलिस हुई थी और आगे कुझी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग को ट्रेजिक फैमिली ड्रामस देखना पसंद आते हैं या फिर आप लोग को फील गूड मुवी देखना पसंद आती हैं तो शायद आपको यह मुवी कावज़ाद पसंद आने वाली है लेकिन एक न्योटरल आडियंस को यह मुवी कैसी लगीगी इस व चारण यह दोनों अलग हो चुके हैं और अब इस दोनों के लाफ में आगी क्या-क्या होगा यहिज सब इस मुवी की कहानी है अगर हम स्क्रीन प्लिगी बात करें पॉडसनली मुझे स्क्रीन पर काफी पसंद आया है कि इस तरह से मिंए स्टार्टिंग में दिखा जाता है और फिर जिसता से मूवी आगे भड़ती है, अपने पूरी situation को explore करती है, और अपने एक emotional side को explore करती है, वो सब इतना ज़ाद अचा है कि हम इस मूवी के साथ भैते चले आते हैं, और जब इस मूवी के high points आते हैं, तो हम भी थोड़ा emotional हो जाते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है, और यह पूरी movie काफी ज़्याद प्रियेक्टेबल रहती है, इसलिए ट्विस्टें दन से ज़्याद उमीदे मत करना, क्योंकि आप लगबख सारे twist को काफी आराम से प्रियेक्ट कर लोगे, और आपको काफी पहले से पता होगा, कि यह सब होने वाला है, लेकिन फिर भ जो की काफी अच्छी बात है, और जो characters के उच्छे dynamics थे, वो भी मुझे काफी ज़्याद इंट्रस्टिंग लगें, लेकिन अगर हम इस movie के negative points के बात करें, तो इस movie में आपको कुछ problems देखने को ज़रूर मिलेंगी, लेकिन वो सारी problems काफी आराम से ignore हो जाती है, और जहांत जो एडिटिंग है, वो भी ठीक ठाकी है, और अगर हम production quality की बात करें, तो अच्छी है, तो overall में यही बोलना चाहूंगा, कि अगर आप लोग को tragic family dramas देखना पसंद आते हैं, या फिर आप लोग को feel good movie देखना पसंद आती हैं, तो आपको यह movie definitely पसंद आने वाली है, लेकि आपको वीडियो से related को suggestion ने शिकायत करने हो, तो भी आप हमें comments में बता सकते हैं, या फिर हम Instagram और Twitter भी follow कर सकते हैं, link description में आज के लिए बस इतना ही दोस्तो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत